Hello friends, welcome to online study point. तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, अपने देश की जो स्पेस एजेंसी इसरो ने फिर से एक इतिहास बना दिया है। chandrayan 2 की सफलतापूर्वक लॉन्चिंग हो चुकी है। तो हम सभी भारतीयों के लिए गर्व का क्षण है। तो आप सभी को बधाई, इसरो को बहुत बहुत बधाई। इसी बात पे एक लाइक तो बनता है दोस्तों। तो दोस्तों, इस टॉपिक जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बने हैं इस वीडियो में हम पूरा डिस्कस करेंगे, क्योंकि आने वाले एग्जाम में इस टॉपिक से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, काफ़ी चर्चित है, ट्रेंडिंग जी के है, ठीक है। तो अगर आप लास्ट तक देख लेते तो आपका एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा एग्जाम में। वीडियो में लास्ट तक बने रहें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको ऐसी ट्रेंडिंग जीके से रिलेटेड वीडियोज मिलता रहे। इस वीडियो को एक लाइक करें, इस वीडियो को शेयर जरूर करें। तो आज तो शेयर तो बनता है दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा बेहद महत्वपूर्ण ट्रेंडिंग टॉपिक। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है हमारा, chandrayan 2 कितने बजे लॉन्च किया गया? देखिए दोस्तों, टाइमिंग पूछी जा सकती है एग्जाम में। एग्जैक्ट टाइमिंग थी दोस्तों थी वो दोपहर में दो बज के तैंतालीस मिनट पर, टू फोर्टी थ्री पर जो है chandrayan 2 लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, chandrayan 2 किस अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया? chandrayan 2 को लॉन्च किया गया दोस्तों श्रीहरिकोटा, जो कि कहाँ स्थित है? आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। श्रीहरिकोटा अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया है आंध्र प्रदेश से। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रक्षेपण कितने मिनट बाद जो है यान सफलतापूर्वक पृथ्वी कक्षा में पहुंच गया है? तो प्रक्षेपण के 16 मिनट बाद ही जो है ये यान सफलतापूर्वक पृथ्वी कक्षा में पहुंच गया। अगला क्वेश्चन देखिए हमारा वेरी इंपॉर्टेंट, इसरो के वर्तमान चेयरमैन कौन है? इसरो के जो वर्तमान चेयरमैन है वो है के सिवान। इसरो का फुल फॉर्म क्या होता है? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। आगे हम इसरो से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन देखेंगे। chandrayan 2 का वजन कितना है? वजन भी आपसे एग्जाम में पूछ, पूछा आ सकता है, ठीक है। देखिए chandrayan 2 का वजन कितना है? तीन हज़ार आठ सौ सतहत्तर kilogram, three eight double seven K G. Okay. अगला क्वेश्चन देखिए हमारा, chandrayan 2 किस प्रक्षेपण यान से लॉन्च किया गया है? ये तो हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। chandrayan 2 किस प्रक्षेपण यान से लॉन्च किया गया? तो G S L V mark three rocket से लॉन्च किया गया है। देखिए यहाँ पे जी एस एल वी जो वर्ड आया है इसका फुल फॉर्म आपको जरूर पता होना चाहिए, जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। क्या है full form? Geo synchronous satellite launch vehicle. Chandrayaan 2 के लैंडर का क्या नाम था दोस्तों? chandrayan 2 का जो लैंडर है उसका नाम क्या था? तो उसका नाम दोस्तों विक्रम। इसका क्या नाम था? chandrayan 2 के लैंडर का विक्रम नाम था, ठीक है, विक्रम। तो ये याद रखेंगे आप। अगला क्वेश्चन है, chandrayan 2 के रोवर का क्या नाम था? देखिए दोस्तों chandrayan 2 के जो रोवर का नाम था वो था प्रज्ञान नाम है। chandrayan 2 के रोवर का नाम था प्रज्ञान। chandrayan 2 की लैंडिंग चांद के किस ध्रुव पर होगी? तो ये देखिए दोस्तों chandrayan 2 की जो लैंडिंग है चांद के दक्षिणी ध्रुव पर की जाएगी, साउथ पोल पर की जाएगी, ठीक है। chandrayan 2 की लैंडिंग चांद के दक्षिणी ध्रुव पर की जाएगी। अगला क्वेश्चन देखिए, चांद के दक्षिणी ध्रुव पर उतारने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बना है? तो दोस्तों चांद के दक्षिणी ध्रुव पर उतारने वाला दुनिया का पहला देश भारत बन गया है, ठीक है, भारत।
अगला क्वेश्चन है, ऑर्बिटर का क्या नाम है? देखिए ऑर्बिटर का क्या काम है, ऑर्बिटर यहाँ पे थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है। ऑर्बिटर का क्या काम है? देखिए दोस्तों इसका जो मुख्य काम है, ऑर्बिटर का मुख्य काम क्या है? पृथ्वी और लैंडर के बीच कम्युनिकेशन करना है, ठीक है। तो ऑर्बिटर का मुख्य काम है पृथ्वी और लैंडर के बीच कम्युनिकेशन करना। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, चाँद पर भूकंप आते हैं या नहीं, इसका पता कौन लगाएगा? तो चाँद पर जो भूकंप आते हैं यानी इसका पता लगाएगा लैंडर। लैंडर क्या काम होगा? जो भूकंप आते हैं चाँद पर, इसका जो खोज करेगा लैंडर। चाँद की सतह पर खनिजों, खनिज तत्वों की मौजूदगी का पता कौन लगाएगा? देखिए दोस्तों चाँद की सतह पर खनिज तत्वों की मौजूदगी का पता लगाएगा रोवर जो होगा वो खनिज तत्वों की मौजूदगी का पता लगाएगा, ठीक है, रोवर। फिर अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, chandrayan 2 को भारत की कौन सी संस्था लॉन्च करेगी? तो हमने बताया chandrayan 2 को भारत की इसरो जो दोस्तों भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, हिंदी में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने जो है लॉन्च किया chandrayan 2 को। अगला क्वेश्चन है, मिशन chandrayan 2 को लॉन्च करने में कितना खर्चा आया है? इसमें दोस्तों 960 करोड़ रुपए लगभग आए हैं चंद्रयान, मिशन chandrayan 2 को लॉन्च करने में 960 करोड़ रुपए। काफ़ी सस्ता है, दुनिया का सबसे सस्ता है ये, और पूरा स्वदेशी तरह से इसमें जो है बनाया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? देखिए दोस्तों इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ पे? बेंगलुरु में है, ठीक है। इसरो का हेडक्वार्टर कहाँ पे? बेंगलुरु, कर्नाटक में। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? जहाँ से लॉन्च किया गया सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से, तो आंध्र प्रदेश। भारत का अंतरिक्ष मंत्रालय प्रभार किसके पास है? तो प्रधानमंत्री के पास होता है, जो अंतरिक्ष मंत्रालय का प्रभार होता है तो अपने प्रधानमंत्री मोदी जी के पास है, ठीक है, नरेंद्र मोदी के पास। देखिए चंद्रयान मिशन 2 के प्रोजेक्ट डायरेक्टर कौन है? चंद्रयान मिशन 2 के प्रोजेक्ट डायरेक्टर कौन है? तो एम वनीता और नीतू करिधाल, ठीक है, एम वनीता और नीतू करिधाल। अगला क्वेश्चन देखिए, मिशन चंद्रयान 1 कब लॉन्च किया गया था? जो चंद्रयान 1 था वो कब लॉन्च किया गया था? 22 अक्टूबर 2008 को। तो इसी का जो अगला मिशन है chandrayan 2, इसी का अगला मिशन है। चंद्रयान 1 को कौन से, कहाँ से लॉन्च किया गया था? देखिए तो चंद्रयान 1 को लॉन्च किया गया था सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से। कहाँ से लॉन्च किया गया था? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, देख लेते हैं दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, मिशन चंद्रयान मिशन 1 के समय इसरो के अध्यक्ष कौन थे? उस टाइम पे इसरो के चेयरमैन कौन थे जब चंद्रयान 1 था? चंद्रयान 1 मिशन के समय जी माधवन नायर थे। वर्तमान में कौन है? वर्तमान में है के सिवान, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, chandrayan 2 की सफल लैंडिंग के साथ ही भारत चंद्रमा की सतह पर पहुँचने वाला दुनिया का कौन सा देश बन जाएगा? चौथा देश बन जाएगा, ठीक है, चौथा देश बन जाएगा भारत। ओके फ्रेंड्स, chandrayan 2 की सफल लैंडिंग के साथ ही भारत चंद्रमा की सतह पर पहुँचने वाला दुनिया का कौन सा देश बन जाएगा? चौथा देश। और तीन देश कौन से हैं दोस्तों? तो रूस है और चाइना है और अमेरिका, ठीक है, तीन ये कंट्री है, चौथा देश इंडिया बन जाएगा। रूस, देखिए नंबर अमेरिका, रूस, चाइना और इंडिया। अगला क्वेश्चन है, किस देश का चंद्रयान मिशन बेरेसिट असफल हो गया था? तो अभी हाल ही में इसराइल का जो है चंद्रयान मिशन ये असफल हो गया था, इसराइल का था।
चंद्रमा पृथ्वी के बीच की औसतन दूरी क्या है? चंद्रमा और पृथ्वी के बीच की औसतन दूरी दोस्तों three eight four three six five kilometre, ठीक है, three eight four three six five kilometre. अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा की सतह और आंतरिक स्थिति का अध्ययन करने वाले विज्ञान को क्या कहते हैं? इसको कहते हैं दोस्तों से, सेलेनोलॉजी, ठीक है। चंद्रमा की सतह और आंतरिक स्थिति का अध्ययन करने वाले विज्ञान क्या कहते हैं? सेलेनोलॉजी कहते हैं। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह का क्या नाम है? तो पृथ्वी की जो एकमात्र उपग्रह है मून, चंद्रमा। इसरो के संस्थापक कौन थे? इसरो के संस्थापक दोस्तों विक्रम साराभाई। इसरो के संस्थापक कौन थे? विक्रम साराभाई। इसरो की स्थापना कब की गई थी? 15 अगस्त 1969 में इसरो की स्थापना की गई थी। कब? 15 अगस्त 1969 में। चाँद पर कदम रखने वाले पहले इंसान कौन थे? चाँद पर कदम रखने वाले पहले इंसान थे नील आर्मस्ट्रांग, नील आर्मस्ट्रांग। अगला क्वेश्चन देखिए, काफी महत्वपूर्ण, कई बार पूछा गया है। चाँद पर कदम रखने वाले पहले इंसान नील आर्मस्ट्रांग किस अंतरिक्ष यान से चंद्रमा पर उतरे थे? तो अपोलो 11 से उतरे दोस्तों, ठीक है। चाँद पर कदम रखने वाले जो नील आर्मस्ट्रांग है किस अंतरिक्ष यान से उतरे थे? अपोलो 11 से। तो ये तो दोस्तों चंद्रमा से रिलेटेड, मिशन chandrayan 2 से related very important question. Video पसंद लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।